जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 24 जुलाई और 25 जुलाई 2022 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। फिर वो आपकी शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र, योग के बारे में जान लेते हैं, शुभ तिथि के बारे में जान लेते हैं। तो पहले बात करते हैं 24 जुलाई के बारे में। 24 जुलाई ये सावन के माह की पहली एकादशी है, कृष्ण पक्ष की एकादशी, जो कि कामिका एकादशी के नाम से जानी जाती है। बहुत ही शुभ दिन है, योग बहुत उत्तम बन रहे हैं इस दिन। रोहिणी नक्षत्र रहेगा, वृद्धि नाम का योग बना हुआ है और साथ में एक योग और भी है जो उत्तम योगों में से एक है, द्विपुष्कर योग। द्विपुष्कर योग है इस दिन। चंद्रमा वृषभ राशि में है, सूर्य कर्क राशि पुष्य नक्षत्र में। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर 12 बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक। अब 25 जुलाई का दिन, तो ये जो दिन है ये सावन माह का दूसरा सोमवार है। ये सोमवार का दिन बड़ा उत्तम है। इस दिन द्वादशी तिथि है, शाम तक उसके बाद त्रयोदशी प्रारंभ हो जाएगी। मृगशिरा नक्षत्र रहेगा, ध्रुव नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा सुबह साढ़े ग्यारह बजे तक वृषभ राशि में, उसके बाद मिथुन राशि में, मिथुन राशि में शुक्र है, शुक्र के साथ चंद्र की युति होगी। सूर्य कर्क राशि पुष्य नक्षत्र में है। दो और शुभ योग बन रहे हैं, सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा इस दिन और साथ में अमृत सिद्धि योग भी इस दिन बना हुआ है। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर 12 बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक। तो ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर हम जानेंगे ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे रहेंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। योग बहुत अच्छे हैं। पहले हम 24 जुलाई के बारे में बात करेंगे। 24 जुलाई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो ये कामिका एकादशी का दिन है और जो भी एकादशी होती है वो भगवान विष्णु को समर्पित होती है, लेकिन ये सावन माह की प्रथम एकादशी है। भगवान विष्णु के साथ भोलेनाथ का आशीर्वाद भी मिलेगा आपको। और इस दिन आप भगवान विष्णु के निमित्त व्रत कर सकते हैं, पूजा पाठ कर सकते हैं। आपको भक्तों को इस दिन भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिलता है, उनके सभी दुख दूर होते हैं।
कामिका का मतलब होता है कामनाओं को पूरा करने वाली एकादशी। तो इस दिन सुबह आप पीले वस्त्र ज़रूर धारण करें। पीले वस्त्र का बहुत महत्व है इस दिन और पीले ही चीज़ों का दान पुण्य कर सकते हैं। भोग में भी आप पीली वस्तुओं से, पीले खाने की चीज़ों से भोग लगा सकते हैं। पीले पुष्प चढ़ाएँ, भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त करें और साथ में माँ लक्ष्मी की आराधना भी करें और पूरा दिन मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते रहें। बहुत पावरफुल ये मंत्र है। जहाँ तक राशिफल की बात है तो आज एक तो बाहर के खाने को जितना हो सके अवॉइड करें, क्योंकि वो आपकी सेहत को प्रभावित कर सकता है। तो सेहत का थोड़ा सा आपको शुरू से ही, यानी दिन की शुरुआत से ही ध्यान रखकर चलना होगा। लेकिन आज आपका मन बड़ा धार्मिक रहेगा, धर्म कर्म के कार्यों में मन लगेगा आपका, जिससे आपको मानसिक शांति मिलेगी। और जब आपको मानसिक शांति मिलती है तो पॉजिटिविटी बहुत आती है हर चीज को लेकर। दूसरों को प्रभावित करने की आपकी क्षमता आपको कई सकारात्मक चीजें दिलाने वाली है। एक लंबा दौर जो काफी समय से आपको दबोचे हुए था, उसका आज खात्मा होगा। आप बहुत सी ऐसी चीजों से छुटकारा पाएँगे जो आपको परेशान किए हुए थी। इस समय अविवाहित लोगों को उनका जीवन साथी मिलने वाला है। दिन बहुत उम्दा है। आज के दिन अपने लिए समय निकालें, अपनी कमियों और खूबियों पर गौर फरमाएँ। इससे आपके व्यक्तित्व में सकारात्मक परिवर्तन आएँगे। वैवाहिक सुख के दृष्टिकोण से आज आपको कुछ अनोखा उपहार भी मिल सकता है। अपने रिश्तेदारों के साथ, सगे संबंधियों के साथ कोई सरप्राइज डिश बना सकते हैं, जिससे आपके दिन की पूरी थकान जो है वो खत्म हो जाएगी, थकान आपकी खत्म होगी। ये दिन अधिकतर लोगों के लिए शुभ परिणाम देने वाला होगा। सामाजिक कार्य या राजनीति इनके क्षेत्र से जुड़े हैं तो महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ भी मिल सकती हैं। कुछ नए संपर्क भी स्थापित होंगे। रचनात्मक क्षेत्र से जुड़े हैं तो वहाँ आपकी आज बड़ी प्रशंसा होने वाली है। परीक्षा प्रतियोगिता के माध्यम से नौकरी की तलाश करने वाले लोगों को शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस दिन घरेलू वातावरण बड़ा अच्छा रहेगा। लव रिलेशन को लेकर मन में कुछ चिंताएँ थी तो वो दूर होती हुई दिखेंगी। आज जो दाम्पत्य जीवन से जुड़े लोग हैं वो एक दूसरे पर ध्यान देंगे। पति पत्नी एक दूसरे की बातों को समझेंगे, उनकी भावनाओं की कदर करेंगे। और सेहत पर आपको आज सुबह से ही ध्यान देना है। शाम होते होते सेहत में सुधार होना शुरू होगा। बाहर के खाने पीने को ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें अवॉइड करने की, क्योंकि वो आपको पाचन संबंधी परेशानियाँ दे सकता है, जिसकी वजह से आपका काम भी प्रभावित हो सकता है। अब 25 जुलाई की बात करते हैं तो 25 जुलाई का दिन सोमवार का दिन है, सावन माह का दूसरा सोमवार भगवान शिव को समर्पित है। सर्वार्थ सिद्धि योग बना है, अमृत सिद्धि योग बना है। चंद्रमा भी साढ़े ग्यारह बजे राशि बदलेंगे, शुक्र के साथ आ जाएँगे आपकी राशि के स्वामी के साथ। योगों का बहुत अधिक प्रभाव देखने को मिलता है और जब ऐसा दिन हो, श्रावण मास का सोमवार हो, तो बहुत अधिक उसका आपको रिजल्ट देखने को मिलता है।
तो आज भगवान शिव की आराधना करें, मन में संकल्प लें व्रत करने का और भगवान शिव की प्रिय वस्तुओं से अभिषेक करें। साथ में हनुमान चालीसा का पाठ करना बिल्कुल ना भूलें। 11 से 21 बार आप हनुमान चालीसा का पाठ करें, बहुत ही ज्यादा शुभ परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। हमेशा कुछ नया करने की आदत आज आपको सफलता दिला सकती है। आप अपनी संतान के भविष्य से संबंधित किसी अहम मुद्दे पर अपने माता-पिता से बातचीत कर सकते हैं, जिसमें जीवन साथी की सलाह भी आपके लिए आवश्यक होगी। आज आपको किसी विषय को समझने में थोड़ी परेशानी हो सकती है, लेकिन कोई ऐसा व्यक्ति आज आपकी मदद करेगा जिसकी मदद से आप अपनी चीजों को समझेंगे और उनको, उनसे आप बाहर निकलेंगे। मित्रों की सहायता से कोई सरकारी कार्य भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जो आपने सोच के रखा हुआ था, हो सकता है वो काम आपका पूरा ना हो, लेकिन निराश ना हो, आगे आने वाले समय में आप उसने उस कार्य को भी कंप्लीट कर पाएंगे। धन खर्चे का युग बना हुआ है, घर परिवार को लेकर खर्चा होगा। आज आपके बच्चे खेलकूद में किसी तरह से सपोर्ट, अ, भाग ले सकते हैं। अ, पार्टनर से थोड़ा सा बस बहस करने से बचें, किसी तरह की बहसबाजी ना करें। और जहाँ तक कामकाज की बात है, करियर की बात है, तो आज बॉस से कुछ उलझ सकते हैं आप, तो वहाँ भी आपको थोड़ा सा ध्यान जरूर रखना होगा। आप किसी भी स्थिति को बेहतर ढंग से सुलझा सकते हैं और यही जो आपकी कला है ये आज आपको दिखानी होगी। आपको अपनी ग्रोथ को बढ़ाने के लिए नए अवसर भी मिल सकते हैं जो आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लेकर आएंगे। तो कुल मिलाकर ये दोनों ही जो दिन हैं, ये दोनों दिन आपके लिए उत्तम रहेंगे। आप बस भगवान शिव के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित रहें, क्योंकि दोनों ही दिनों में भगवान शिव की आराधना करना आपके लिए उत्तम फलदायी रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।